फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशन अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के फिनपॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है, ऐसा लग रहा है जैसे Burger King का बुलबुला अब फूटने लगा है। अपनी लिस्टिंग के दिन 92 परसेंट प्रीमियम पर लिस्ट होने के बाद 125 परसेंट तक बढ़ने और उसके अगले दो दिनों में 219.15 रुपीस के प्राइस तक पहुंचने के बाद लगातार इसके शेयर प्राइस में गिरावट आ रही है। दो दिन में कंपनी के शेयर्स में 15 परसेंट से ज्यादा की गिरावट आई है। मंडे को Burger King के स्टॉक्स में 10 परसेंट का लोअर सर्किट लगा था। वहीं आज भी शुरुआती कारोबार में कंपनी के शेयर्स में गिरावट आई और इसके शेयर्स ने मिनिमम लेवल को टच किया। इस तरह पिछले एक महीने में कंपनी के शेयर्स में 36 परसेंट से ज्यादा की गिरावट आ चुकी है। नेक्स्ट अपडेट है, Reliance Infrastructure की power distribution company BSES Rajdhani power और BSES Yamuna Power ने Aravali Power Company Private Limited को लगभग 400 करोड़ रुपीस का पेमेंट किया है। Reliance Infrastructure के अकॉर्डिंग BSES Rajdhani पावर और BSES Yamuna Power ने एपीसीपीएल के साथ मामले को सॉर्ट आउट कर लिया है और Demand के अकॉर्डिंग 352.27 करोड़ रुपीस और 47.34 करोड़ रुपीस का पेमेंट कर दिया है। आपको बता दें कि ये दोनों distribution companies Reliance infrastructure limited और दिल्ली गवर्नमेंट का जॉइंट वेंचर है। वहीं एपीसीपीएल पब्लिक सेक्टर एनटीपीसी की कंपनी है। पिछले हफ्ते एनटीपीसी ने बकाया का भुगतान नहीं करने की वजह से छह स्टेट्स और दो यूनियन टेरिटरीज को नोटिस दिया था। नेक्स्ट अपडेट है, कोविड 19 पैंडेमिक से बचाव के लिए देश भर में 16 जनवरी से वैक्सीनेशन कैंपेन शुरू होगा। इस बीच पुणे से कोविशील्ड वैक्सीन का फर्स्ट लॉट आज दिल्ली पहुंच गया है। स्पाइस जेट के प्लेन के जरिए ये वैक्सीन पुणे से दिल्ली पहुंची है। पुणे के सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका की कोविशील्ड वैक्सीन को रेडी किया है। भारत में दो वैक्सीन कोविशील्ड और कोवैक्सीन को अप्रूवल मिला है। इसके बाद राजधानी दिल्ली समेत पूरे देश में वैक्सीनेशन प्रोग्राम के लिए तैयारियां तेज हो गई हैं। नेक्स्ट अपडेट है, ब्रिटेन की एक कोर्ट ने एक इमीडिएट एप्लीकेशन पर सुनवाई करते हुए फरार कारोबारी Vijay Mallya के लिए लीगल फी के तौर पर बड़ा अमाउंट जारी करने से मना कर दिया है। Vijay Mallya के against State Bank of India की लीडरशिप में तेरह बैंकों ने बैंक्रप्सी केस किया है। इसी सिलसिले में Vijay Mallya की लगभग 29 लाख पाउंड की वेल्थ कोर्ट के फंड्स ऑफिस के पास जमा है। माल्या ने इसमें से 28 लाख पाउंड जारी करने की Demand की थी, लेकिन लंदन हाई कोर्ट के इंसॉल्वेंसी और कंपनीज कोर्ट का मानना है कि माल्या इस तरह के ऑर्डर के लिए बेसिक इन्फॉर्मेशन देने में असफल रहा है। नेक्स्ट अपडेट है, automobile company Tata Motors ने आज Share Market में सबको हैरान कर दिया। कंपनी का शेयर अच्छी बढ़त के साथ बावन हफ्तों के हाईएस्ट लेवल पर पहुंच गया है। मार्केट में चर्चा थी कि इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली कंपनी टेस्ला Tata Motors के साथ पार्टनरशिप करने जा रही है। दुनिया के सबसे बड़े बिलियनियर एलन मस्क की कंपनी टेस्ला भारत में टाटा की फैसिलिटीज का इस्तेमाल करके गाड़ियां बनाएगी और बेचेगी।
अफवाहों में ये भी कहा जा रहा था कि टेस्ला ने इसके लिए जरूरी काम कर लिया है और भारत में अपनी इलेक्ट्रिक कार उतारने के लिए टाटा के इंफ्रास्ट्रक्चर को सबसे ज्यादा सूटेबल पाया। इसके बारे में ऑफिशियली कुछ भी नहीं कहा गया है, इसीलिए इन अफवाहों को फिलहाल सच नहीं माना जा सकता। आपको बता दें कि टेस्ला दुनिया की सबसे वैल्यूएबल ऑटो कंपनी है, जिसका मार्केट कैप 800 बिलियन डॉलर है। इसके अलावा Tata Motors के शेयर्स में लगातार तेजी की वजह यह भी है कि उसके डोमेस्टिक बिजनेस और जेएलआर बिजनेस ने उम्मीद से बेहतर परफॉर्म किया है। दिसंबर में कंपनी की डोमेस्टिक सेल्स 53,430 यूनिट्स रही, जो पिछले साल के कंपैरिजन में 21% ज्यादा है। नेक्स्ट अपडेट है, कई सालों के बाद इस साल cotton farmers के अच्छे दिन आ ही गए हैं। दुनिया भर के बाजार में कॉटन के दाम में तेजी और डॉलर के कंपैरिजन में रुपए की वैल्यू घटने से इंडियन कॉटन प्रोड्यूसर्स को अच्छी कीमत मिल रही है। उम्मीद है कि भारत का कॉटन एक्सपोर्ट साल 2020-21 में साल 2019-20 के कंपैरिजन में 7 मिलियन यूनिट्स तक बढ़ सकता है। ऐसा हुआ तो ये सात सालों में सबसे ज्यादा होगा। लॉकडाउन के हटने से कॉटन बिजनेस धीरे धीरे अपनी रफ्तार पकड़ रहा है और इसकी डिमांड भी बढ़ी है। इसीलिए अब स्पिनिंग मिल्स ने अपनी टोटल कैपेसिटी के 90% टू 95% पर काम करना शुरू कर दिया है। नेक्स्ट अपडेट है, Delhi High Court ने आज American online payment gateway PayPal की पिटीशन पर Financial Intelligence Unit से उसका जवाब मांगा है, जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग लॉ के कथित वॉयलेशन के लिए लगाए गए 96 लाख रुपीस की पेनल्टी को चैलेंज किया गया है। जस्टिस प्रतिभा सिंह ने एफआईयू को नोटिस जारी किया और 26 फरवरी तक PayPal की पिटीशन पर अपना जवाब देने को कहा है। कोर्ट ने एफआईयू के उस ऑर्डर पर भी रोक लगा दी है जिसके तहत PayPal को अपने सभी ट्रांजैक्शन के रिकॉर्ड को बनाए रखने और दो हफ्ते के अंदर हाई कोर्ट में बैंक गारंटी डिपॉजिट करने के लिए कहा गया था। नेक्स्ट अपडेट है, Finance Ministry ने उन लोगों के लिए income tax return file करने की आखिरी तारीख को आगे बढ़ाने की डिमांड खारिज कर दी है जहां ऑडिट की जरूरत होती है। इस तरह ITR File करने की आखिरी तारीख 15 फरवरी तक ही है। दरअसल गुजरात हाई कोर्ट ने Finance Ministry को एक आदेश में कहा था कि इन डेडलाइंस को बढ़ाने के बारे में साफ जानकारी दी जाए। इसके बाद Central Board of Direct Taxes ने इसकी जानकारी दी है। सीबीडीटी ने कहा है कि ड्यू डेट्स बढ़ाने की सभी रिपोर्ट्स को खारिज किया जाता है, इसीलिए ITR File करने की आखिरी तारीख 15 फरवरी ही रहेगी। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। अब स्टॉक मार्केट सीखना हो गया और भी आसान, क्योंकि अब आप हमारे सभी कोर्सेज की फी सेजल की हेल्प से फोर मंथली इंस्टॉलमेंट्स में भी पे कर सकते हैं, जिसमें आपसे कोई इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा। इसके अलावा हम आपके लिए लेकर आए हैं खास ऑफर, जिसमें सभी कोर्सेज पर आपको मिल रहा है 40% का फ्लैट डिस्काउंट 21 जनवरी तक। तो अब देर कैसी, डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएं और एनरोल करें हमारे कोर्सेज में इजी इंस्टॉलमेंट्स और ह्यूज डिस्काउंट के साथ। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए thank you.